बिग बॉल 17 में करण जोहर ने दिखाया ईशा मालविय का दोगलापन विक्की जैन को भी सुनाई अंकिता की कारण खरी खोटी दरशल आपको बता दे कि बिग बॉल सीजन 17 का नया प्रोमो साम्याया इसमें करंट जोहर विक्की जैन और ईशा मालविय को फटकार लगाते दिख रही हैं जहां मुनबबत फारुकी की निजी जिन्द्गी और रिष्टो पर मज़े लेने के लिए ईशा की क्लास लगाते हैं तो वही मा की कही बातों के लिए विक्की जैन को सुनाते हैं वहीं आपको बता दे की Big Boss 17 के विकेंज का बार एपिसोड खास होने वाला है क्योंकि करंट जोहर विक्की जैन को फटकार लगाते दिखाई देंगे साथ ही वह इशा मालविय का भी घरवालों के सामने मुखोचा उतार फेंकिंगे वह उनको भी अच्छे से लताड़ेंगे इन सब के अलावा शो में सुनील शेट्टी आएंगे लेकिन उसके पहले भारती सिंग और हर्श लिम्बाचिया मस्ती मजाग करते दिखेंगे आईए बताते हैं कि शो के प्रोमो में आखिर क्या क्या है बिक बॉस सरंचीन के प्रोमो में करन जोहर फैमिली वीक के बारे में बात करते हैं वह अंकिता और सास के बीच हुई बातों पर विक्की जैन से बात करते हैं वह कहते हैं जब आपकी मा आकर अंकिता से सवाल पूछती हैं तब एक पती होने के नाते आपको उनके पीछे खड़े होना चाहिए। जब कुछ कहा सुरी बाते होती है और जब बड़े हैं बुदर्ग हैं आदर मैं उनका करता हूँ। मैंने फिल्म भी बनाई है लेकिन मैं चाती छोग कर ये बात कहना चाहूँगा कि बड़े हैं बुदर्ग हैं लेकिन उनसे भी गलतियां हो सकती है दिल तोड़ने का हत उनको भी नहीं है याद है उस रात आधा पौना घंटा अंकीता आपको और आपकी मा को सिर्फ सौरी बॉल रही थी और आप बॉल रहे थे कि छीक है हम है एक दूसरे के लिए आपने अंकीता से एक बार नहीं पूछा कि क्या हो गया इतनी सौरी क्यों बॉल रही हो वन हंड्रेड नियोल्स की रिपॉर्ट